पंजाब की सिख्या विभा की पूरी टीम ने जो कार्य किया है उनकी मेहनत रही है यह उसका नतीजा है यह ठीक है कि आज दिल्ली वालों को अंगूर खटे लगने लगे पर पंजाब के लिए पंजाबियों के लिए यह एक बहुत प्राउड मोवमेंट है बड़ी खुशी क का वक्त है और मैं उनसे यह कहना चाहता हूँ अगर कुछ पंजाब से सीखने की बात हो तो सीख लेना चाहिए हर वकत अपना स्टैंड चेंज नहीं हमें करना चाहिए आपने देखा होगा पश्चात के अंदर जो जो पॉलसी पंजाब सरकार कैप्टन अमरंदर सिंग जी तो यह सभी पॉलसी जो पंजाब सरकार लेकर आई है सिख्षा विभाग ने और उनके अध्यापकों ने पिछली वक्त में की है यह उसका एक नतीज़ा है चाहे टीचर ट्रांसफर पॉलसी की बात आई 100% टीचर की मेरिट के अधार पर उनकी बदली होना स्मार्ट स्कूल पॉलसी की बात आई डिरेक्ट रुकूट्मेंट आफ टीचर की बात आई सर्वेस कमिशन के माध्यम से प्रिंसिपल काडर और हेड टीचर और सेंटर हेड टीचर और ब्लॉक प्राइमरी एजुकेशन ऑफिसर की न्युक्ती होना तो मैं समझता हूँ कि ये सभी कारेयों की वज़ा से आज पंजाब पहले स्तर पर आया है अगर आज दिली छटे स्तर पर आया है हर वकत मीडिया के माध्यम से उन्होंने अपने स्कूल की बिल्डिंग्स को दिखा कर बहुत परचार किया आज पंजाब को डेट सो अंकों से डेट सो अंक ये भारत सरकार की द्वारा जो 239 नंबर पंजाब को एक हजार से मिले हैं उसके अंदर इंफरस्ट्रक्चर में डेट सो में से डेट सो नंबर पंजाब को मिले हैं और अगर कुछ कमिया है अभी तो 71 नंबर हम अभी भी है एक हजार से पीछे हैं और अगर क्याप्टन अमरिंदर सीन जी का मोदीगी जी के साथ कुछ ऐसा होता या या आंकड़े उस प्रकार से निकल सकते तो कुसी भी बीजेपी प्रदेश के अंदर भी ये आंकड़ा पहले नंबर पर आ सकता था आपने देखा है कि जो गुजरात मौडल पूरे देश में जाकर बिकता था सिक्षा के शेतर में आज गुजरात भी आठ्वे स्थान पर पहुंच गया है हर्याना ग्यार्वे स्थान पर आया है और आज दिल्ली छटे स्थान पर आया है तो मैं समझता हूं कि आज सिख्या विभाग दिल्ली के जो हमारे बिहेव किया तो मैं समझता हूं कि आज जरूरत है कि अगर पंजाब ने कुछ अच्छा काम किया है और राज़ितिक तोर के उपर भी आप लोग हमेशा पंजाब में आने की कोशिश करते हो पर पंजाब से कभी सीखना नहीं चाहते जब दिल्ली के अंदर काले कानूनों क की बात आई मोदी जी की सरकार के द्वार काले कानून इस देश के किसान के लिए मजदूर के लिए दुकानदार के लिए बनाए गए उसके अंदर भी पहले उनको रेटिफाई जब किया तो आम आदमी पार्टी की केजरी वाल सरकार ने उन बीजे पी द्वारा जो बनाई हुए कानून थे उनको ratify किया और जब समझ आया कि इन्होंने पंजाब के अंदर इनको खारिज किया सभी पार्टियों ने मिलकर तो उस वकाद जाकर फिर इन्होंने उन्हीं काले कानूनों को विधान सभा का स्तर बुलाकर उसको फारने का कारे किया तो मैं समझता हूँ कि आज आपना ससोधिया जी इस बात को समझें पंजाब का जो जो आंकरा है उनकी merit के अधार पर आया है उनकी मिनत के अधार पर आया है जो पिछले साल चार साल से लगातार पंजाब के अध्यापक और पंजाब का सिक्षा विभाग officers under the dynamic leadership of Captain Amrindra Singh जो कर रहे हैं यह उसके अधार पर आया है